हेलो एवरीवन, राधे राधे। आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। पहली बार अगर आप Karva Chauth का व्रत करते हैं तो आपके मायके से या आपके ससुराल से कौन सा क्या क्या शगुन आता है। तो सबसे पहला शगुन होता है आपके लिए कपड़े, या आप साड़ी पहनते हो तो साड़ी का शगुन आता है, या सूट पहनते हैं तो सूट आता है। ससुराल या मायके से तो जहाँ जैसी रस्में निभाई जाती हैं उसी के अनुसार जो है ना दी जाती है। कई जगह ससुराल से शगुन आता है, कई जगह लड़की के मायके से शगुन आता है। हमारे यहाँ पर मायके से शगुन आने का जो है ना रिवाज है। जब हम पहली बार व्रत किया था हम मैंने, तो मेरे मायके से जो है ना ये सारा शगुन आया था। इसके बाद आती है चूड़ियों का सेट, तो चूड़ा भी आता है आजकल, चूड़ियों का सेट आता है। तो अपनी अपनी आर्थिक स्थिति के अनुसार, अपनी अपनी सिचुएशन के अनुसार जो है ना अपनी बेटी या बहू को ये सारी चीज़ें जो है ना दी जाती हैं। इसके बाद बहू है या बेटी है उसके लिए जो है ना सुहाग का सामान भी जो है ना इस सामान के साथ ज़रूर देना चाहिए। तो सुहाग सामान में तो आपको पता है आलता, मेहंदी, महावर, चूड़ी, ये सारे सामान जो है ना सुहाग सामान में आता है। और हाँ, अगर आपकी मायके से अगर ये शगुन आता है तो आपकी सासू माँ के लिए भी ये सारा सामान आना अनिवार्य होता है। जब तो सुहाग की पूजा है तो सुहाग सामान जो है ना आपको अपनी बहू को और बेटी को जो है ना ज़रूर देना है। तो यहाँ पर जो है ना हमने सुहाग का सामान भी रख लिया है। इसको जो है ना सरगी की रस्म भी जो है ना बोला जाता है, शगुन भी जो है ना बोला जाता है, जो कि अपनी सास अपनी बहू को देती है या माँ अपनी बेटी को देती है। इसके बाद अगर आप देना चाहते हैं तो पायल दे सकते हैं, जो कि सुहाग की ही निशानी है। कहीं ना कहीं देखी जाए तो सोलह श्रृंगार में जो है ना पायल आती है, तो पायलें दे सकते हैं, चांदी की दे, दे सकते हैं, या आपको जो पसंद है उस हिसाब से देख लीजिए। अपनी अपनी इस आर्थिक स्थिति के अनुसार सभी लोग जो है ना अपनी बेटी को, बहू को जो है ना जो शगुन देना चाहते हैं वो दे सकते हैं। इसके बाद बिछिया बहुत अनिवार्य होती हैं, क्योंकि ये सुहाग की निशानी है। जिनके यहाँ बिछिया पहने जाते हैं वो लोग ज़रूर देते हैं, और जिनके यहाँ नहीं पहने जाते हैं उनके लिए अनिवार्य नहीं होता। तो अपनी अपनी कल्चर के अनुसार, अपनी अपनी सभ्यता के अनुसार जो है ना सारी चीज़ें दी जाती हैं। इसके बाद करवा भी जो है ना सामान के साथ जो है ना दिया जाता है पूजा के लिए। जब आप पहली बार व्रत करते हैं तो भी ये सारी चीज़ें देना अनिवार्य होते हैं, होता है। आप मिट्टी का करवा दे सकते हैं, आप चाहें तो इस तरह का जो है ना, इसको शायद पता नहीं क्या बोलते हैं, कौन सी धातु का होता है, सफ़ेद कलर का होता है, इस तरह का जो है ना करवा भी जो है ना दे सकते हैं। तो फिर आपको बार बार मिट्टी का करवा लाने की आवश्यकता नहीं होती, या इस तरह का करवा भी जो है ना स्टील का आप दे सकते हैं जिसमें पाइप लगा होता है। तो हमेशा जो अगर पहली बार अगर इस तरह का आपके मायके से ससुराल से अगर करवा दे दिया जाता है, फिर आपको मिट्टी के करवा लाने की आवश्यकता नहीं होती। हर साल आप इसी करवे का जो है ना पूजन किया जाता है, इसी करवे से जो है ना चंद्रमा को अर्घ दिया जाता है। बस मीठा करवा जो है ना आपको लाना होता है। तो ये देखिए ये सारा शगुन हो गया है। अगर मायके से ये सारा शगुन आ रहा है तो सास के लिए साड़ी और सास के लिए सुहाग का सामान जो है ना ला देना अनिवार्य हो जाता है, क्योंकि पहली बार जब लड़की दान पुण्य करती है तो उसके मायके से ही जो है ना सारा शगुन आता है। तो ये कल्चर है, पुराने ज़माने से चला आ रहा है। ये देखिए ये है सास के लिए साड़ी।
तो ये सारे कल्चर जो है ना हमने नहीं बनाए हैं, पुराने रीति रिवाज बने चले आ रहे हैं, जिन पे जितना बन जाता है वो इन रीति रिवाजों को निभा लेता है। तो इस तरह से जो है ना पहली बार जब आपकी बेटी या आपकी बहू जो है ना Karva Chauth का व्रत करती है तो ये सारा शगुन जो है ना देना अनिवार्य होता है। छोटी छोटी चीज़ें जब हम करते हैं लाइफ में तो बहुत ज़्यादा खुशियाँ देती है और कहीं ना कहीं जो है ना रिश्तों को बहुत ज़्यादा मजबूत बना देती है।
पहली बार जब बेटी या बहू Karva Chauth का व्रत करती है तो पूरा शगुन जो है ना उसकी सास या उसकी माँ देती है उसे। इसके बाद जो है ना आप इस तरह का पीतल का दीपक भी जो है ना अपनी बहू या बेटी को दे सकते हैं, ताकि हर Karva Chauth में जो है ना इसी दीपक में वो भगवान की पूजा करें, यानी माता रानी की पूजा करें। तो मिट्टी के दीपक लगाने की फिर उन्हें कोई आवश्यकता नहीं होती। इसके बाद एक छलनी भी दी जाती है जिस जिसमें चंद्रमा के दर्शन किए जाते हैं। I hope आपको हमारा वीडियो बहुत अच्छा लगा है। ये सारे सामान के साथ साथ जो है ना आपको मिठाई और फल देना भी अनिवार्य होते हैं और बहुत सारा आशीर्वाद अपनी बेटी को देना होता है। और ये सारे सामान में अगर थोड़ी बहुत कमी रह भी जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उसे आशीष और आशीर्वाद देने में बिल्कुल भी कमी ना छोड़ें। I hope आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है। वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना। मिलेंगे आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में। आप सभी को Karva Chauth की हार्दिक शुभकामनाएं हमारे परिवार की ओर से। जय श्री राधे, राधे राधे।